जय हिंद दोस्तों, क्या आप इस टोन को पहचानते हैं? ये है nokia का n97 mini and इसको रिलीज़ करा गया था नवंबर 2009 में और अब ये हो चुका है 12 साल पुराना फ़ोन, बट अभी तक ये as same as a brand new iPhone कितना परफॉर्म करता है, बिल्कुल भी हैंग नहीं होता है ये। बट अगर आप इसके स्पेक्स सुनेंगे, स्पेसिफिकेशन सुनेंगे तो आप हैरान ही रह जाएंगे। इसका जो ओएस है that is Symbian version 9.4 and इसमें आपको कैमरा भी देखने को मिलता था which is a 5 megapixel Carl Zeiss sensor और आपको डुअल फ्लैश देखने को मिलती थी। ये ही नहीं, आपको इसमें 0.3 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता था एंड क्वालिटी तो उस टाइम के हिसाब से काफ़ी अच्छी थी कैमरास की, अभी के हिसाब से भी इतनी बुरी नहीं है, काफ़ी अच्छी रहती है इसकी क्वालिटी। एंड अगर हम इसके इंटरनल्स मतलब कि इसके हम हार्डवेयर के बारे में बात करें तो इसमें हमें देखने को मिलती है 128 मेगाबाइट की रैम। जी हाँ, 128 एम बी रैम इस फ़ोन में आपको देखने को मिलती है। एंड स्टोरेज जो है that is 8 gigabyte, आठ जी बी की स्टोरेज इसमें आपको देखने को मिलती थी because at that time 12 साल पहले इस एप्लीकेशन जो थी वो इतनी हैवी नहीं होती थी। स्पेशली जो एंड्रॉयड फ़ोन है उनकी एप्लीकेशन अभी भी इतनी हैवी नहीं होती है, आईफोन्स की एप्लीकेशन थोड़ी हैवी हो जाती है। एंड उस टाइम के हिसाब से ये इतनी स्टोरेज भी काफ़ी होती थी लोगों के लिए। एंड अगर हम और चीज़ों के बारे में बात करें गाइस तो जी हाँ, ये एक टाइप से ऐसे ओपन हो जाता है फ़ोन एंड यहाँ पर आपको क्वर्टी कीबोर्ड देखने को मिलता है इसमें। And of course it looks like a mini computer, आप इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं। And overall I love this phone till yet. हालांकि हाँ, इसकी थोड़ी बहुत कंडीशन सी बुरी सी हो गई है, बट आपको इसमें साइड में क्रोम सा भी देखने को मिलता है which makes the phone look shinier. इसमें आपको हेडफोन जैक भी मिलता है एंड वही मोटी पिन वाला चार्जर जिसको हम बोलते हैं सैमसंग टाइप वाला, वो इसमें हमें देखने को मिलता था फॉर चार्जिंग। एंड जब ये फ़ोन नया आता था तब इसका प्राइस था 26,000 रुपीज़ इन India. जी हाँ, छब्बीस हज़ार रुपये इन India आपको ये कॉस्ट करता था। बट अगर अब आप अब के हिसाब से कंपेयर करें तो आपको 26,000 में इससे तो काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी मिल जाती। बट हाँ, एक और बात है इसमें, ये थ्री जी सिम भी सपोर्ट करता था एंड इसमें मिनी सिम डलता था और साथ ही साथ इसमें आप इंटरनेट भी चला सकते थे, मैप्स भी था इसमें, मतलब कि आप इसमें फेसबुक अभी तक चला सकते हैं, मैंने चला के देखा है। एंड आप देख सकते हैं इस फ़ोन का साइज़ भी कितना सा है। अगर मैं इसको फोल्ड करके अपने हाथ में पकड़ूँ तो ये मेरे हाथ से भी काफ़ी छोटा रहता है। इसका जो डिस्प्ले है सामने वाला, this is 3.2 inches of display और ये आपको टी एफ टी डिस्प्ले देखने को मिलता है। उस टाइम कोई ओलेड वगैरह नहीं होता था। This is a T F T display. के स्पीकर्स भी उस टाइम के हिसाब से काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। अभी मैं आपको इसमें कोई गाना चला के तो दिखा नहीं सकता हूँ, नहीं तो मुझे कॉपीराइट आ जाएगा। एंड गाइज अगर इस फ़ोन की मैं बैटरी लाइफ के बारे में बात करूँ, मैं इसको सिम डाल के तो यूज़ करता नहीं हूँ अब, तो ये मुझे नॉर्मल स्टैंड बाय पे इतना यूज़ होता नहीं है। तो ये मुझे नॉर्मल स्टैंड बाय जो है that gives off around a week, which is quite impressive till yet कि इसकी बैटरी ने इतना जवाब नहीं दिया है अभी तक, and it runs quite smooth till yet. बाकी आई होप आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मैं should give this video big thumbs up and guys also consider hitting the subscribe button as well as the notification bell, ताकि आप मेरी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस पे सबसे पहले नोटिफिकेशन पा सकें। मैं मिलता हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।